हाँ दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Royal Enfield की kit के बारे में। अब देखिए, एक ये एक नई kit है जो MK Designs की तरफ से आई है। पर्सनली ये kit मुझे इतनी ज़्यादा अच्छी लगी कि मुझे लगा कि इसको तो एक वीडियो मिलनी ही चाहिए। तो हाँ, इसके ऊपर मैं वीडियो बना रहा हूँ। अब क्लियर कर दूँ कि ये जो वीडियो है, यानी ये जो kit है, ये बेसिकली Royal Enfield बुलेट या क्लासिक में नहीं लगने वाली है, इवन हिमालयन में भी नहीं लगने वाली है। ये kit सिर्फ और सिर्फ इंटरसेप्टर और कॉन्टिनेंटल जीटी के लिए ही बनाई जा रही है। सारी बातें करेंगे, लेकिन उससे पहले हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हेमंत भट्ट और आप देख रहे हैं Moto Dost।
Like a Hellcat.
तो भैया ये जो kit है ये basically MK Designs, One Cars और Bespoke India के कोलैबोरेशन के थ्रू बनाई गई है। यानी किसी ने कुछ काम किया, किसी ने कुछ काम किया और मिल के एक प्रोडक्ट बनाया जिसका नाम रखा है FF650, यानी फुल्ली फेयर्ड 650। तो जैसे नाम से पता लग रहा है कि ये एक fully faired retro cafe racer look वाला, मतलब बेसिकली एक फुल्ली फेयर्ड आपको इसमें kit मिलने वाली है जिसको बाइक पे लगा के आप अपनी बाइक को एक cafe racer, hardcore cafe racer look दे सकते हैं। ये जो kit है ना, बेसिकली इंटरसेप्टर हो गया और साथ ही साथ आपका कॉन्टिनेंटल जीटी हो गया, इनके ओरिजिनल कलर के साथ काफ़ी अच्छे तरीके से ब्लेंड हो रही है। ऐसा लगता है कि ये कंपनी ओरिजिनल ही है। और जितने भी colour option है जीटी कॉन्टिनेंटल में और इंटरसेप्टर में, सभी colour options में ये मार्केट में आपको अवेलेबल मिलने वाली है। और सबसे जो अच्छा पॉइंट है इस kit का वो ये है, ना ही आपको कोई welding करानी है, ना ही आपको ही कोई grinding कराने की जरूरत पड़ेगी। जब भी कोई हार्डकोर मॉडिफिकेशन कराते हैं, यानी जिससे आपकी बाइक काफ़ी ज़्यादा चेंज लगे, तो उसके लिए आपको grinding और welding का सहारा लेना पड़ता है। लेकिन आपको पता ही है यार, इस चीज़ से नुकसान होता है। लेकिन अगर आपको ये चीज़ें ना करानी पड़े और सिर्फ बोल्ट लगा के ही आपका काम चल जाए तो कितना अच्छा रहे। तो हाँ, यहाँ पे कुछ ऐसा ही है, ना grinding कराने की जरूरत है, ना ही ब्रांडिंग कराने की आपको इसमें जरूरत पड़ने वाली है। अब ये जो kit है बेसिकली MK Design India के आपको यूट्यूब चैनल में भी इसकी कंप्लीटली वीडियो मिल जाएगी कि किस तरीके से इंस्टॉल करनी है। अब वहाँ मत चले जाना, पहले मेरी वीडियो पूरी देख लो उसके बाद जाना। फेयरिंग का डिज़ाइन कुछ इस तरीके से बनाया गया है कि कंपनी ने बेसिकली MK Designs ने क्लेम किया है कि इसमें कंप्लीटली प्रॉपरली आपको वेंटिलेशन मिलने वाली है। ये कंपनी का क्लेम है। थोड़ा सा ग्राउंड क्लियरेंस में फ़र्क आएगा, यहाँ पे आपको 174 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिलने वाली है, क्योंकि जो बोल्ट और नट नीचे लगे हैं उसकी वजह से हल्का फुल्का इसमें फ़र्क पड़ने वाला है। डिज़ाइन की बात करूं तो यार ये डिज़ाइन मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा, काफ़ी ज़्यादा हार्ड कोर ये जो कैफ़े रेसर वाली लुक होती है ना वो आपको मिल रही है, वो भी बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे कंपनी फिनिश के साथ ये सब कुछ आपको मिल रहा है। मतलब वीडियो और इमेजेस में तो ऐसा ही लग रहा है। फ्रंट में आपको राउंड हेडलाइट मिलने वाला है। अब आपको पता ही है यार रेट्रो है तो कुछ राउंड ही मिलने वाला है। उसके अलावा अगर मैं फेयरिंग की एजेस के बारे में बात करूं, आपको शेप के बारे में बात करूं, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी फिट एंड फिनिश दी गई है। इवन मैं बात करूं कलर स्कीम्स की, तो जो इसमें ग्रीन के साथ गोल्डन कलर की कलर स्कीम दी गई है वो भी काफ़ी ज़्यादा खिल के आ रही है। और जो इसकी डिज़ाइन है वो खुल के सामने आ रहा है। अब जो सिंगल कलर वाले आप देख रहे होंगे उसमें डिज़ाइन उतना खुल के सामने नहीं आ रहा, लेकिन ड्यूल टोन में जहाँ पे ग्रीन के साथ बेसिकली दूसरा कलर यूज़ किया गया, यहाँ पे डिज़ाइन ना ज़्यादा खुल के आपके सामने आ रहा है। कंप्लीटली इस फेयरिंग की बात करूँ ना तो ऐसा लगता है, पर्सनल मेरा ये विचार है कि भाई ये जो कुछ ऐसा लग रहा है कि जैसे फाइटर जेट से इंस्पायर्ड हो। आप भी मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि हाँ यार ये किस चीज़ से इंस्पायर्ड लग रही है। उसके अलावा दोस्तों बात करें, इसमें आपको विंड स्क्रीन मिल जाएगी जो काफ़ी ज़्यादा सही है और बड़ी भी है। और ये जो विंड स्क्रीन है बेसिकली आपको विंड ब्लास्ट से प्रोटेक्ट करेगी। अब ये कंपनी का दावा है, करेगी कि नहीं ये तो आपको खुद चला के ही पता लगेगा। बहुत सारी चीज़ों के बारे में बात करी, अब बात करते हैं मटेरियल और वेट के बारे में, क्योंकि आप ये ज़रूर जानना चाहते हैं कि भैया इसमें कौन सा मटेरियल यूज़ किया गया है। तो एफ एफ सिक्स फिफ्टी में जो फुल्ली फेयर kit है, इसमें आपका फाइबर रेनफोर्स्ड प्लास्टिक यूज़ किया गया है, जिसको हम एफ आर पी भी कह देते हैं शॉर्ट टर्म में। ये काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा ड्यूरेबल रहता है और साथ ही साथ ये वेदर रेजिस्टेंट होता है और साथ ही साथ इसका जो वजन है वो भी काफ़ी कम होता है। वजन के बारे में भी बताऊँगा। लेकिन जब मैंने सर्च किया इसके बारे में तो मैंने ये भी सर्च किया साथ ही साथ कि ए बी एस इसके मुकाबले कहाँ स्टैंड करता है। ए बी एस प्लास्टिक के बारे में बात करूँ तो जो भी आपको हाई एंड बाइक्स मिलती हैं, जो महंगी बाइक्स होती हैं, उनमें आपका A B S plastic use किया जाता है। तो मैंने दोनों को कंपेयर करने की कोशिश करी थोड़ा बहुत इंटरनेट के जरिए, तो ये चीज़ सामने आई कि ये ए बी एस से ज़्यादा ड्यूरेबल है। तो यानी आपको थर्ड पार्टी बेसिकली कंपनी से बाहर जाके फिनिश भी बहुत अच्छी मिल रही है, जो वीडियो और इमेजेस में दिख रहा है। इसके बारे में क्लियरली नहीं कह सकते क्योंकि वो तो अब सामने जाके ही पता लगेगा, लेकिन ड्यूरेबिलिटी आपको उन पार्ट से भी ज़्यादा मिल रही है जो कंपनी से आपको प्रोवाइड कराए जाते हैं। तो यार ये तो बहुत ज़्यादा अच्छा है। अरे kit के वजन के बारे में नट नुट सब चीज़ों के साथ जो इसका वजन है वो सिर्फ और सिर्फ सात किलो है, यानी सेवन के जी है। तो यानी काफ़ी लाइट वेट है, ज़्यादा वजन नहीं है इस चीज़ का। और ओवरऑल जो लुक है ना वो बाइक की, वो काफ़ी ज़्यादा सुपर बाइक वाली बन जाती है। वैसे देखा जाए तो इंटरसेप्टर इंजन के हिसाब से तो सुपर बाइक ही है, लेकिन अब लुक वाइज भी अगर मैं कंप्लीटली इसको कहूँ तो हाँ एक प्रॉपर सुपर बाइक ही लग रही है। price की बात करें तो हाँ price काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। मतलब मैं पर्सनली मैं सोचा था इसका price ना काफ़ी ज़्यादा रखा जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। इसका price काफ़ी ज़्यादा जेन्युइन है भाई, इतना जेन्युइन भी नहीं है कि बहुत कम हो, लेकिन जो इसका price रखा गया है वो सिर्फ और सिर्फ तीस हज़ार रुपये रखा गया है, जो मेरे हिसाब से अगर इस बाइक के हिसाब से मैं नोट करता हूँ तो यार काफ़ी ज़्यादा सही price है। एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूं, वीडियो में आपको हैंडल बार भी दिख रहा होगा इंटरसेप्टर पर लगाते हुए, तो हैंडल बार यहाँ पे इंक्लूडेड नहीं है, यानी फेयरिंग में हैंडल बार इंक्लूड नहीं होगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को यहीं पे अंत और समाप्त करते हैं। ये बाइक बेसिकली ये जो kit है वो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।